हेलो फ्रेंड्स, इंटरनेशनल फ़्लाइटों की बड़ी खबरों की जानकारी हम लोग इस वीडियो में जानने वाले हैं। तो जो लोग भी इंटरनेशनल फ़्लाइटों से ट्रैवल करना चाहते हैं और आ रही इन सारी खबरों की जानकारी लेना चाहते हैं तो ऐसे सभी लोग वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें, ताकि अंतर्राष्ट्रीय उड़ानों से जो भी लेटेस्ट खबरें आ रही हैं उन सारी खबरों की जानकारी आप सभी लोगों को मिल सके। पहली बड़ी खबर की जानकारी ले लेते हैं जो कि यहाँ पर मैक्सिको की तरफ से आ रही है। मैक्सिको की तरफ से यहाँ पर ये जानकारी दी गई है कि, कि अब वहाँ पर एक और नए एयरपोर्ट से फ्लाइटें चालू हो चुकी है। जी हाँ दोस्तों, इस एयरपोर्ट का नाम यहाँ पर फेलिप एंजिलस एयरपोर्ट है। इस एयरपोर्ट से अभी फ़िलहाल के लिए डोमेस्टिक फ्लाइटें ऑपरेट की जाएंगी और आगे आने वाले समय में बहुत ही जल्दी इस एयरपोर्ट से इंटरनेशनल फ्लाइटें भी चालू हो जाएंगी। इसके साथ साथ दोस्तों आगे बढ़ते हैं और एक और बड़ी खबर यहाँ पर साउथ कोरिया को लेकर जान लेते हैं। जी हाँ दोस्तों, साउथ कोरिया की तरफ से यहाँ पर ये जानकारी शेयर की गई है कि वो पूरे दो साल के बाद अब जाकर अपने इंटरनेशनल बॉर्डर को सभी टूरिस्ट लोगों के लिए चालू करने जा रही है। एक अप्रैल से साउथ कोरिया में ऐसे सभी पैसेंजर्स ट्रैवल कर सकेंगे जिन लोगों ने वैक्सीन की दोनों डोज ले रखी होगी, यानी कि जो लोग फुली वैक्सीनेटेड होंगे। ऐसे सभी लोग जो लोग भी यहाँ पर यूके से ट्रैवल करके जाएंगे, इसके अलावा कनाडा, ऑस्ट्रेलिया और भी दूसरे देशों से ट्रैवल करके जाएंगे तो इन लोगों को वहां पर जाने के बाद क्वारंटीन में नहीं रहना पड़ेगा। बात करें भारत की तो भारत और साउथ कोरिया को लेकर अभी भी कोई भी जानकारी शेयर नहीं की गई है कि साउथ कोरिया भारत से अपनी फ़्लाइटों को कब से चालू करेगी। लेकिन आपको बताते चले कि जो लोग भी भारत से साउथ कोरिया ट्रैवल करके जाना चाहते हैं, ऐसे सभी पैसेंजर्स वाया होकर साउथ कोरिया के लिए ट्रैवल करके जा सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों आगे बढ़ते हैं और एक और बड़ी खबर यहाँ पर नाइजीरिया को लेकर जान लेते हैं। तो आपको बताते चले कि नाइजीरिया की गवर्नमेंट की तरफ से भी यहाँ पर ये जानकारी शेयर की गई है कि वो यहाँ पर फुली वैक्सीनेटेड ट्रैवलर्स के लिए कोरोना वायरस टेस्ट के नियम को पूरे तरीके से ख़त्म कर चुकी है। लेकिन इसके साथ साथ उसने यहाँ पर यह भी जानकारी दी है कि जो लोग अनवैक्सीनेटेड हैं, यानी कि जिन लोगों ने वैक्सीन नहीं लगवाई हुई है और ऐसे लोग यदि नाइजीरिया में ट्रैवल करके जाएंगे तो, तो इन लोगों को अपने साथ अड़तालीस घंटे से पहले वाला पीसीआर टेस्ट लेकर ट्रैवल करना होगा और ऐसे सभी पैसेंजर्स को नाइजीरिया में जाने के बाद दूसरे और सातवें दिन फिर दोबारा से कोरोना वायरस का टेस्ट किया जाएगा। बात करें क्वारंटीन को तो क्वारंटीन को लेकर कोई भी जानकारी नहीं दी गई है। इसके साथ साथ दोस्तों बात करें यहाँ पर जेट स्टार एयरलाइंस कंपनी की तो जेट स्टार एयरलाइंस कंपनी ने यहाँ पर ये जानकारी शेयर की है कि वो तेरह नए destination के लिए अपनी इंटरनेशनल फ्लाइटों की कैपेसिटी को बढ़ा रही है। जेट स्टार एशिया को अब यहाँ पर सिंगापुर चांगी एयरपोर्ट के लिए चार फ्लाइटों को ऑपरेट करने की परमिशन मिल चुकी है। इसके साथ साथ वो यहाँ पर वियतनाम, मलेशिया, इंडोनेशिया के बाली एयरपोर्ट से भी फुली वैक्सीनेटेड पैसेंजर्स के लिए अपनी फ़्लाइटों को फिर दोबारा से चालू करने की शुरुआत कर चुकी है। तो दोस्तों ये सारी लेटेस्ट अपडेट आ रही थी इस वक्त की अंतर्राष्ट्रीय उड़ानों से, जिसकी जानकारी आप लोगों को इस वीडियो में मिली है। वीडियो यदि आप लोगों को अच्छी लगी हो, काम की लगी हो तो इस वीडियो को ज़रूर लाइक करें और एयरलाइंस ट्रैवलिंग से आने वाली और भी लेटेस्ट खबरों की यदि आप जानकारी लेना चाहते हैं तो चैनल को ज़रूर फॉलो करके रखें।